Hello everyone and welcome back to a new video of Study Hub. तो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे झीलों के बारे में, ठीक है। जितना भी झील है पूरे दुनिया में, उससे आने वाले जितने भी क्वेश्चंस होते हैं जो भी एग्ज़ाम में आते हैं या फिर आएंगे, ठीक है, उसका एमसीक्यू है इस वीडियो में। जितना भी एमसीक्यू है लगभग 25 एमसीक्यू है इस वीडियो में, ठीक है, जो कि झीलों से रिलेटेड है। जो क्वेश्चन आ चुके हैं या फिर आएंगे वो सारा कंपाइलेशन है इस वीडियो में, ठीक है। तो इसमें जो भी वीडियो है, जो भी क्वेश्चन है, ठीक है, जो भी क्वेश्चन है इस वीडियो में सारा इम्पॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो I hope कि आप लोग को सब याद हो जाएगा ये वीडियो। और अगर इसमें आप लोगों को किसी तरह का डाउट होगा कोई भी क्वेश्चन में, ठीक है, या फिर किसी तरह का कन्फ्यूज़न होगा कि इसका आंसर शायद गलत है या फिर कुछ भी होगा, तो आप लोग उसे कमेंट बॉक्स में नीचे लिख देना कि इसमें डाउट है, तो मैं उसे देख लूँगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित में से कौन सी दुनिया की सबसे बड़ी झील है। देखो ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी दुनिया की सबसे बड़ी झील है, तो इसका आंसर होगा कैस्पियन सागर, ठीक है। आपके पास कैस्पियन, अरल, सुपीरियर और विक्टोरिया नियाजा का ऑप्शन था, जिसमें से एक सही आंसर है कैस्पियन सागर। उसके बाद सेकंड में है, विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील है विक्टोरिया, सुपीरियर, बेकाल या फिर मिशिगन। तो इसका आंसर होगा सुपीरियर, ठीक है। आप लोग को अगर याद है जो चीज़, जो इस क्वेश्चन में आप लोग को आंसर पता है, तो यार उसका आप दो क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, वीडियो मेरे पढ़ने से पहले आप पॉज कर दो और उसके बाद देखो, आप आंसर सोचो, अपने मन में आंसर रखो, उसके बाद वीडियो को प्ले करो और देखो आंसर होता है सही कि नहीं, सो ठीक है। उसके बाद थर्ड नंबर में है, कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है, ठीक है। कौन सी गहरी झील है, तो कौन सा है, टिटिकाका, विक्टोरिया, बेकाल या फिर मृत सागर। तो इसका आंसर होगा बेकाल झील, ठीक है। उसके बाद फोर्थ नंबर में है, विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील है, ठीक है, यानी कि सॉल्टी। विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील कौन सी है, तो वॉन झील है। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ें फिफ्थ नंबर में, समुद्र तल से सर्वाधिक नीची झील है, ठीक है, यानी कि सी लेवल से सर्वाधिक नीचे कौन सा झील है, तो कौन सा है, मृत सागर झील है, ठीक है। फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायान झील, ठीक है, यानी कि सबसे ऊंचा जगह पर झील है वो, लेकिन उसमें नौकायान होता है, ठीक है, यानी कि बोट वगैरह चलता है, तो वो कौन सा झील है, टिटिकाका, मैराकाइबो, अथवास्का या फिर लेडोगा। इसका आंसर होगा टिटिकाका झील, ठीक है। टिटिकाका बहुत ही इंपॉर्टेंट झील है, आपको इसके बारे में याद रखना है, ठीक है। सबसे ऊंचाई पर स्थित नौकायान वाला झील है टिटिकाका झील। उसके बाद है सेवन्थ नंबर में, विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी का झील है, ठीक है। खारे पानी का सबसे बड़ा झील कौन सा है, तो वो है कैस्पियन सागर। फिर है 8 नंबर में, विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है। ठीक है, तो मैंने आप लोगों को एक क्वेश्चन बताया था ऊपर कि आप लोगों को ये चीज़ याद रखना है, नौकायान वाला याद है ना आप लोगों को। तो विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित जो झील है वो भी है टिटिकाका, ठीक है, टिटिकाका। और विश्व की सबसे ऊंचाई पर नौकायान वाला झील भी है टिटिकाका। ठीक है, तो आप लोग इसे याद रख लो, टिटिकाका। उसके बाद निम्न में से कौन सा देश युग्म अरल सागर के किनारे है? ठीक है, अरल सागर के किनारे कौन सा देश युग्म है? दो यानी कि बताना है आप लोग को देश का नाम जो कि अरल सागर के किनारे है। तो इसका आंसर कौन सा होगा? कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान। ठीक है, यानी कि कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान जो है दोनों देश अरल सागर के किनारे बसे हुए हैं। उसके बाद 10th number में है विक्टोरिया झील अवस्थित है, यानी कि विक्टोरिया झील जो है, विक्टोरिया झील कौन से देश में है? ठीक है, तो आपके पास ऑप्शन है अमेरिका, बोलीविया, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया या फिर पूर्वी अफ्रीका। तो इसका आंसर होगा पूर्वी अफ्रीका। ठीक है, यानी कि विक्टोरिया झील अवस्थित है कहाँ पे? पूर्वी अफ्रीका में। फिर हम लोग आगे बढ़े 11th number में, निम्नलिखित में कौन सी झील तंजानिया और युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? ठीक है, यानी कि तंजानिया और युगांडा के बीच में इंटरनेशनल बॉर्डर बनाने वाला कौन सा झील है? तो वो कौन सा है? विक्टोरिया झील है। ठीक है, कौन सा झील है? विक्टोरिया झील। 12th number में है कैस्पियन सागर स्थित है। कैस्पियन सागर कौन कौन सा देश के बीच में स्थित है? आपके पास यहाँ पे चार ऑप्शन है। ठीक है, तो कैस्पियन सागर जो है वो स्थित है रूस और ईरान के बीच में। ठीक है, रूस और ईरान के बीच में कैस्पियन सागर स्थित है। उसके बाद 30 नंबर में निम्नलिखित में से कौन सी झील खारे पानी की झील नहीं है? कौन सा झील ऐसा है जो कि खारे पानी की झील नहीं है? तो इसमें दो क्वेश्चन है, आप लोग याद रख लेना कौन कौन सा दो क्वेश्चन मैं बता देता हूँ। ठीक है, एक तो आपका निकल जाएगा वो जो खारे पानी का झील नहीं है, और जो बचा वो तीन खारे पानी का झील है ना, तो आप लोग को वो भी याद रख लेना है कि तीन कौन सा खारे पानी का झील है। तो इसमें हम बता देते हैं जो खारे पानी का झील नहीं है वो है बैकाल झील। ठीक है, बैकाल झील खारे पानी का झील नहीं है। बाकी जो बचा आपका कैस्पियन सागर, ग्रेट सॉल्ट लेक और वॉन झील जो है ये सब खारे पानी का झील है। ठीक है, तीन खारे पानी का झील और बैकाल झील खारे पानी का झील नहीं है। 14th number, निम्नलिखित में से किसे हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? ठीक है, हजार झीलों की भूमि किसे कहा जाता है? ये कॉमन gk का क्वेश्चन है। ठीक है, किसे कहा जाता है? फिनलैंड को कहा जाता है। हजार झीलों की भूमि फिनलैंड को कहा जाता है। उसके बाद आगे बढ़े हम लोग 15 नंबर में, तो 15 नंबर का क्वेश्चन है अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? विक्टोरिया, न्यासा, टांगानिका या फिर चाड। ठीक है, तो कौन सी सबसे बड़ी झील है? विक्टोरिया महाद्वीप, सॉरी अफ्रीका महाद्वीप की, तो वो क्या होगा आंसर? विक्टोरिया, है ना। क्या होगा आंसर? विक्टोरिया। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन आप लोग को याद हो गया होगा, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं 16 नंबर पे, है ना। 16 नंबर में क्वेश्चन है कि विश्व की सर्वाधिक खारे पानी की झील जो है वॉन झील, ठीक है, वो किस देश में है। दो क्वेश्चन आपको इसमें मिल रहा है, ठीक है। 16 में दो क्वेश्चन आप लोगों को मिलेगा। इसका है विश्व की सर्वाधिक खारे पानी की झील कौन सा हो गया? वॉन झील। पहला क्वेश्चन ये हो गया कि विश्व की सबसे सर्वाधिक खारे पानी का झील कौन सा है? वॉन झील। और ये कौन सा देश में है? तो ये है टर्की में, ठीक है, जिसे हिंदी में तुर्की बोलते हैं। उसके बाद 17 में है अफ्रीका महाद्वीप में निम्न में से कौन सी झील भूमध्य रेखा पर स्थित है, ठीक है। अफ्रीका महाद्वीप में निम्नलिखित में से कौन सी झील जो है वो भूमध्य रेखा पर स्थित है? तो आपका ऑप्शन है टांगानिका, विक्टोरिया, न्यासा या फिर करीबा। तो इसका आंसर होगा न्यासा, ठीक है, ऑप्शन सी न्यासा इसका सही आंसर होगा। उसके बाद 18 नंबर में है निम्न में से कौन ईरान की सीमा को स्पर्श करता है, ठीक है, यानी कि ईरान देश है, आप लोग को पता होगा ईरान देश है, तो इस ईरान देश की सीमा को कौन सा झील या फिर सागर टच करता है? तो आपके पास ऑप्शन है कैस्पियन सागर, अरल सागर, बलखश झील या फिर बैकाल झील। इसका सही आंसर होगा कैस्पियन सागर, ठीक है। कैस्पियन सागर जो है वो ईरान की सीमा को स्पर्श करता है। उसके बाद 19th number में हमारे पास क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किसे पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है, ठीक है, ये याद रखो आप लोग, पर्ल ऑफ साइबेरिया किसे कहते हैं। एक सेकेंड, हाँ, तो निम्नलिखित में से किसे पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है? तो पर्ल ऑफ साइबेरिया किसे कहा जाता है? पर्ल ऑफ साइबेरिया आपका हो गया बैकाल झील, ठीक है, कौन सा हो गया? बैकाल झील जो है वो पर्ल ऑफ साइबेरिया हो गया। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ लेते हैं। 20 नंबर में बोल रहा है किस देश की सीमा कैस्पियन सागर से नहीं मिलती है? कौन सा ऐसा देश है जिसका सीमा कैस्पियन सागर से नहीं मिलता है? तो वो हो गया कौन सा? यूक्रेन। उसके बाद है आपका 21 नंबर, टॉनले सैप नामक झील किस देश में है? ठीक है, टॉनले सैप नामक झील है वो कौन सा देश में है? तो किस में है वो? कंबोडिया में है, ठीक है, कंबोडिया आप लोग को याद रखना है इसका आंसर। उसके बाद 22 में है पृथ्वी का सबसे गहरा स्थल है। पृथ्वी का सबसे गहरा स्थल कौन सा है? कौन सा है सबसे गहरा स्थल? तो मृत सागर है। उसके बाद 23 में बोल रहा है क्षेत्रफल और आयतन यानी कि एरिया और वॉल्यूम के आधार पर विश्व का सबसे बड़ा झील है, ठीक है, क्षेत्रफल और आयतन के आधार पर विश्व का सबसे बड़ा झील कौन सा है? कैस्पियन सागर है, ठीक है, ऑप्शन बी कैस्पियन सागर। उसके बाद 24 लास्ट का दो क्वेश्चन है हम लोग के पास। प्रसिद्ध अंगुलियोनुमा झील जो है वो कौन सा क्षेत्र में स्थित है या फिर कौन सा देश में स्थित है? तो इसका आंसर होगा अमेरिका में, यूएसए। ठीक है, तो ये झील कौन सा देश में स्थित है? अमेरिका यानी कि यूएसए में स्थित है। 25 नंबर में निम्नलिखित में से कौन हनीमून लेक कहलाता है? ठीक है यार, सही पर सुन रहे हो आप लोग, हनीमून लेक, ठीक है, नाम है, निकनेम है। तो हनीमून लेक जो है सो कौन सा कहलाता है? तो हनीमून लेक है आपका टीटीकाका झील। ठीक है, तो ये देखो यार, ये मैंने पहले ही कहा था कि ये इंपॉर्टेंट है, इससे हम लोगों ने 3 क्वेश्चन पढ़ा है ना अभी तक, 3 क्वेश्चन आया है इससे, तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। कैस्पियन, विक्टोरिया, ये सब भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हम लोगों ने 25 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया। 2 क्वेश्चन के बीच में 2 क्वेश्चन और आया था, यानी कि 25 प्लस ही क्वेश्चन किया हम लोगों ने, कम नहीं किया है। ठीक है, तो ये वो सारा क्वेश्चन था जो कि एग्जाम में पूछा हुआ है और आगे भी पूछेगा। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन रहता है ना, वो सारा हम लोगों ने कवर कर लिया झील से रिलेटेड। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। ठीक है, और आगे भी ऐसा अगर आप लोग को वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये वीडियो अगर पसंद आया होगा तो इसको लाइक कर देना। फिर मिलेंगे किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.